हाँ जी नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आपका हमारे चैनल sarkari update पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आप सभी के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आया हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अधिकारी को जिन्होंने हमारी मांग को माना। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। जी हाँ दोस्तों, उपेन यादव जी ने ट्वीट करके बताया, बहुत बहुत धन्यवाद माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अधिकारी को जिन्होंने हमारी मांग को माना। कोरोना काल में विधवा हुई महिलाओं को रीट में मिलेगी कैटेगरी संशोधन का मौका। जी हाँ दोस्तों, कोरोना काल में जो विधवा, जो महिलाएं विधवा हो चुकी है उनको रीट में आवे आवेदन करने का दोबारा मौका मिलेगा ताकि वो अपनी कैटेगरी का संशोधन करें। पहले आवेदन कर चुकी ऐसी महिलाएं जो कोरोना काल में विधवा हो गई वह 7 से 14 जुलाई तक आवेदन कर सकती है, कैटेगरी में संशोधन कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, रीट 2021 में महिला अभ्यर्थियों ने पहले फार्म में शादीशुदा अंकित किया था, लेकिन कोरोना काल में कई बहनें विधवा हो चुकी है, ऐसे अभ्यर्थी को विधवा कोटे का लाभ मिले और उनका फॉर्म का करेक्शन करने का मौका मिले। ये पहले ट्वीट करके इन्होंने मांग रखी थी। इसके लिए अधिकारियों का बहुत बहुत धन्यवाद दिया है कि कोरोना काल में जो महिलाएं विधवा हो चुकी है उनको कैटेगरी में संशोधन करने का मौका मिला है। पहले आवेदन कर चुकी ऐसी महिलाएं जो कोरोना काल में विधवा हो गई है वो 7 से 14 जुलाई तक आवेदन कर सकती है अपनी कैटेगरी के अंदर। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे प्रेस नोट जारी है। रीट 2021 में परीक्षा में आवेदन कर चुकी महिला अभ्यर्थी जो कोरोना काल में विधवा हो गई है उन्हें आवेदन में विधवा श्रेणी का संशोधन करने हेतु निःशुल्क अवसर प्रदान किया जाता है। ऐसी विधवा अभ्यर्थी उपरोक्त वेबसाइट पर श्रेणी अनुसार दिनांक 7 जुलाई 2021 से 14 जुलाई 2021 तक आवेदन कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, उनको निःशुल्क आवेदन करने का अवसर प्रदान किया है और वो अपनी कैटेगरी में संशोधन कर सकती है। जो महिलाएं कोरोना काल में विधवा हो गई वो अपनी अपनी कैटेगरी में संशोधन करने के लिए उनको निःशुल्क अवसर प्रदान किया गया है। ऐसे विधवा अभ्यर्थी उपरोक्त वेबसाइट पर श्रेणी सुधार दिनांक 7 जुलाई 2021 से 14 जुलाई 2021 तक आवेदन कर सकेगी। जी हाँ दोस्तों, जो महिलाएं विधवा हो चुकी हैं उनको दोबारा आवेदन करने का, अपनी कैटेगरी में संशोधन करने का का आदेश जारी किया गया है। रीट 2021 परीक्षा आवेदन पत्र में विधवा श्रेणी संशोधन हेतु ये प्रेस नोट जारी किया है। जो महिलाएं विधवा हो चुकी है वो दोबारा आवेदन कर सकती है। जी हाँ दोस्तों, धन्यवाद।